छत्तीसगढ़ में कोरोना की तीसरी लहर में मौत का आंकड़ा रोज बढ़ रहा है। कल प्रदेश भर में सात मरीजों की मौत हो गई। तीसरी लहर के दौरान ये पहली बार हुआ है जब एक दिन में इतनी मौतें दर्ज हुई हैं। स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक बीते 24 घंटों में तिरसठ हजार दो सौ इक्कीस सैंपल कलेक्ट हुए। इस दौरान 6015 नए लोगों में कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई। रायपुर में सबसे ज्यादा 2020 लोग कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। एक दिन पहले यहां से 1700 से ज्यादा मरीज मिले थे। प्रदेश में अब तक कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के पाँच मामलों की पुष्टि हो चुकी है। छत्तीसगढ़ के कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने कहा कि संक्रमण की इस लहर में लोगों को अस्पताल आने की जरूरत नहीं पड़ रही है, लेकिन लक्षण दिखने पर जाँच जरूर करानी चाहिए।
वैसे भी शुरुआत में लोगों के मन में काफ़ी भय था, लेकिन जिस तरीके से संक्रमण है और जिस तरीके से उसके बाद की परिस्थिति है, हमने रायपुर के प्रभार के रायपुर में बैठक लिया था। लोग हॉस्पिटलाइज कम हो रहे हैं, ऑक्सीजन बेड की ज़रूरत ही नहीं पड़ रही है, वेंटिलेटर के तो सवाल ही नहीं है। इसलिए मैं ऐसा समझता हूँ कि अपने खुद के जाँच होकर के भी अगर लोग संतुष्ट हो रहे हैं तो मैं इसमें ज़्यादा प्रश्न चिन्ह नहीं लगाना चाहता। लेकिन कोविड और इसके कोरोना के जो प्रोटोकॉल है, गाइडलाइन है, उसका सबको पालन करना चाहिए। और अगर थोड़ा भी ज़्यादा संक्रमण की स्थिति दिखती है तो उसकी जाँच कराया जाना चाहिए, ऐसा मेरी मान्यता है।
इधर कल देश भर में दो लाख चौंसठ हजार से ज्यादा नए मामलों की पुष्टि हुई। वर्तमान में बारह लाख बहत्तर हजार से ज्यादा लोगों का इलाज चल रहा है। अब तक उनहत्तर करोड़ नब्बे लाख से ज्यादा नमूनों की कोविड जाँच की जा चुकी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि देश में अब तक कोविड के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के पाँच हजार सात सौ तिरपन मामले सामने आए हैं। इस बीच राष्ट्रव्यापी कोविड टीकाकरण अभियान के तहत अब तक एक सौ पचपन करोड़ उनतालीस लाख टीके लगाए जा चुके हैं।